नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। मैं nitin umare लास्ट ट्वेंटी ईयर से commercial photography and film making कर रहा हूँ। फिल्म मेकिंग में मैं corporate films, ad films, documentaries करता हूँ। उसमें मुझे बहुत सारे ग्राफिक्स बनाने पड़ते हैं, बहुत सारे टाइटल्स बनाने पड़ते हैं, बहुत सारे advanced skills यूज़ करने पड़ते हैं। तो ये सब advanced skills मैं लेके आ रहा हूँ मेरे चैनल के ऊपर edius advance skills master class में। तो आप advanced skills अभी सीख पाएंगे मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। सो फटाफट से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाइए, क्योंकि जब भी मैं ये मास्टर क्लास अपलोड करूंगा तभी आपको इमीडिएटली नोटिफिकेशन मिल सके। और मेरे चैनल पे मैक्सिमम subscribers होने के बाद मैं ये मास्टर कोर्स अपलोड कर दूंगा। अभी हम जाते हैं आज के टॉपिक के ऊपर, जो है Edius में project presets कैसे बनाते हैं। अभी ओपन करते हैं Edius। ये देखिए Edius ओपन हो गया। यहाँ पे हम जाते हैं अभी न्यू प्रोजेक्ट में। न्यू प्रोजेक्ट में जाने के बाद यहाँ पे आपको प्रीसेट्स दिखाई देंगे। 1920 बाय 1080 50p 50i। ये क्या होता है, हमें देखना होता है कौन से कैमरा पे और कौन से सेटिंग्स के ऊपर वीडियो शूट किया है। तो जो वो क्लिप्स है, वो क्लिप्स हमें अभी हम देखेंगे। यहाँ पे देखिए ये फोल्डर में बहुत सारे वीडियोस हैं। ये क्लिप्स है, क्लिप के ऊपर मैं राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ। तो यहाँ पे देखिए डिटेल्स में जाने के बाद आपको दिखाई दे रहा है फ्रेम विड्थ 1920, फ्रेम हाइट 1080, यानी फुल एच डी फॉर्मेट है। 50 फ्रेम्स पर सेकेंड, कभी कभी 25 फ्रेम्स पर सेकेंड भी होता है। तो यहाँ पे 50 फ्रेम्स पर सेकेंड है। तो हमें प्रीसेट्स बनाने पड़ेंगे 1920 बाय 1080 50 फ्रेम्स। ये वीडियो क्लिप में जो सेटिंग्स है वो सेटिंग्स के प्रीसेट्स आपके पास चाहिए। यहाँ पे देखिए 2 चैनल्स है and audio sample rate 48 kilo hertz, 48 kilo hertz है। ये भी आपको देना पड़ेगा जब भी आप प्रीसेट्स कर रहे हैं तभी। तो आपके पास जो फुटेज है उसके प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद डिटेल्स में आपको ये सब इंफॉर्मेशन मिलेगी, वैसे प्रीसेट्स आपको बनाने हैं। तो मेरे पास ऑलरेडी ये, ये जो, अ, क्लिप्स है उनके प्रीसेट्स मेरे पास है। ये देखिए one, one nine two zero by one zero eight zero fifty frames per second, तो ये मेरे पास है। अभी जो नई है वो हम लोग बनाने के लिए सीखेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास अभी 4K नहीं है, तो हम लोग आज 4K सीखेंगे कैसे बनाते हैं। तो चलिए ये मैं कैंसिल कर देता हूँ। हमें जाना पड़ेगा अभी प्रोजेक्ट में जाना पड़ेगा, एक प्रोजेक्ट ओपन करना पड़ेगा। ठीक है, ये प्रोजेक्ट मैं ओपन करता हूँ। ये प्रोजेक्ट ओपन किया। ये प्रोजेक्ट ओपन करने के बाद आपको जो Presets चाहिए वो Presets आप यहाँ पे सेटिंग्स में जाके बना सकते हैं। सेटिंग्स में सिस्टम सेटिंग्स, सिस्टम सेटिंग्स में एप्लीकेशंस में project presets, तो यहाँ पे जो मेरे पास पहले अवेलेबल है वो दिखाई दे रहे हैं। अभी यहाँ पे 4K नहीं है, मेरे पास 4K data आया है शूट करके, तो मुझे वो एडिट करना है। तो मेरे पास Presets नहीं है तो मैं 4K edit नहीं कर सकता, तो मुझे 4K के Presets बनाने पड़ेंगे। जैसे मैं 4K बना रहा हूँ वैसे भी आप दूसरे भी बना सकते हैं, फुल एच डी के है, एच डी के है, वही प्रोसेस है। ये मैं दिखाता हूँ 4K के Presets कैसे बनाते हैं। तो Presets विजार्ड्स में जाना है। यहाँ पे देखो एच डी है, एस डी है, डी वी है, 4K। तो 4K हमें सिलेक्ट करना है और फ्रेम रेट हमें रखना है 50p। अगर आपका फुटेज है 25p तो आप 25p रखिए, आपका फुटेज है 50p तो आप 50p रखिए, 50 फ्रेम्स पर सेकेंड, ठीक है। एंड, uh, बीट रेट जो है 8 बीट। तो यहाँ पे हम लोग करते हैं नेक्स्ट। ये नहीं चाहिए मुझे, खाली 4K चाहिए, तो मैं 4K को टिक करके कंप्लीटेड कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए आया 4K, राइट। 4K आने के बाद उसके ऊपर मैं डबल क्लिक करता हूँ। ये किया डबल क्लिक तो उसके सेटिंग्स ओपन हो गए। यहाँ पे देखिए आया है सिलेक्ट आइकॉन, तो आइकॉन यहाँ पे ऑलरेडी 4K का है तो हम लोग उसमें कुछ, अ, चेंज नहीं करेंगे। तो यहाँ पे जो 4K का जो साइज रहता है रेजोल्यूशंस, वो यहाँ पे है 4096 बाय 2160। एस्पेक्ट रेशो हमें 16 बाय 9 यूज़ करना है। फ्रेम्स रेट जो है 50 फ्रेम्स पर सेकंड चाहिए हमें। वीडियो क्वालिटी 8 बीट है। सैम्पलिंग रेट, जो ऑडियो का सैम्पलिंग रेट था 48 किलो हर्ट्स। अभी ऑडियो चैनल्स कितने थे, दो थे, तो हम यहाँ पे, यहाँ पे 8 है, तो हम दो चैनल्स सेट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद में मुझे वीडियो ट्रैक्स चाहिए एक, वीडियो एंड ऑडियो ट्रैक्स दो चाहिए मुझे सेट, वो Presets ओपन करने के बाद प्रो, प्रोजेक्ट में, तो मुझे दो वीडियो ऑडियो ट्रैक्स चाहिए, तो मैंने दो दिया। टाइटल ट्रैक मुझे एक ही चाहिए, ऑडियो ट्रैक मुझे दो चाहिए, चार नहीं चाहिए, तो मैंने ये सेटिंग्स यहाँ पे कर दिया, ठीक है। ये करने के बाद ओके करना है, ओके करना है, ठीक है। ये सेटिंग्स हमने कर दिया। अभी मैं यह बंद कर देता हूँ प्रोजेक्ट और वापस यहाँ पे Edius ओपन कर देता हूँ।
तो चलिए Edius ओपन हो गया। अभी वापस हम जाएंगे न्यू प्रोजेक्ट में और वो जो हमने बनाया था Presets वो यहाँ पे आया है क्या देखेंगे। ये देखिए यहाँ पे 4K का प्रीसेट आ गया। तो अभी आप आपको क्या करना है, अगर 4K का आपके पास फुटेज आता है एडिटिंग में तो यहाँ पे प्रोजेक्ट नेम देना है, फोल्डर देना है कहाँ पे आपका प्रोजेक्ट सेव होना है, एंड ये प्रीसेट जो है वो सिलेक्ट करके आपको प्रोजेक्ट चालू करना है। इसके बाद जो पार्ट आने वाला है वीडियो एडिटिंग का वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकॉन दबाइए। एक बार मेरे सब्सक्राइबर्स ज़्यादा हो जाते हैं तो मैं advanced skills शेयर करने लगूंगा, क्योंकि सभी लोगों को उसका फ़ायदा हो सके। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।